नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्यारे मल्टीपर्पज चैनल PARIKSHA NIKETAN a unique journey of destination में। और SSC MTS के जो हमारे एग्जाम चल रहे हैं वहाँ पर जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन सामने आ रहे हैं और साथ ही साथ जिन पैटर्न पे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और उनसे क्या एक्सपेक्टेड क्वेश्चन बन सकते हैं, इन सबको मिला करके आपके सामने मैं लेकर आया हूँ यहाँ पर ये आपका मॉडल पेपर। ठीक है, तो ये मॉडल पेपर नंबर फाइव है जहाँ पर हम इंग्लिश के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं। तो आपको इन क्वेश्चन को देखना है, समझना है और समझने के आधार पर सही आंसर लगाना है, क्योंकि ये जो वीडियो है बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है आपके लिए। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर वन पर। क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने क्या है, please give me one one other sandwich. और यहाँ पर जो आपका लाइंस है इसको आपको सब्सटीट्यूट करना है, यानी चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट फिट होगा। ठीक है, तो please give me one other sandwich, कृपया करके मुझे एक सैंडविच दे दीजिए, एक दूसरा सैंडविच दे दीजिए। तो जब भी दूसरे के सेंस में आएगा, एक दूसरा सेंस आएगा, ठीक है, एक दूसरा चीज़ दे दीजिए, तो वन अदर का प्रयोग ना करके हम लोग एन अदर का प्रयोग करते हैं किसी ऑब्जेक्ट के लिए। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं, क्योंकि अनदर का मतलब क्या होता है, use to refer an additional person और थिंग, मतलब एक्स्ट्रा में जो ऑलरेडी है उसके अलावा आपको ये क्या एक एक्स्ट्रा चीज़ मांगते हैं जो कि सेम टाइप की हो। जैसे सैंडविच चाहिए था, ऑलरेडी एक आध सैंडविच होगा, उसके बाद उसने एक एक्स्ट्रा सैंडविच मांगा। ठीक है, और मोर का मतलब होता है ग्रेटर या additional amount of degree. Other का मतलब होता है denoting the second of specified implied group of two, दो चीज़ों में से कोई अलग चीज़ चुनना, उसके सेंस में इनका प्रयोग किया जाता है। फिलहाल ऑप्शन नंबर हमारा वन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। The new X U V five hundred looks like a test car. यहाँ पे क्या करेक्ट एडजेक्टिव का प्रयोग किया जाएगा। ठीक है, तो looks like a thoughtful car, भैया कार सोच नहीं सकती है। हेल्दी कार, इंसान नहीं है, हेल्दी नहीं हो सकती है। पावरफुल कार ये हो सकता है क्योंकि इसका इंजन पावरफुल होगा। ठीक है, डोलफुल कोई मतलब नहीं है। तो यहाँ पे जो करेक्ट उसको ऑप्शन नंबर सी हो गया। The new X U V five hundred looks like a powerful car. ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, क्या पैराडाइज। पैराडाइज का आपको सिनोनिम बताना है। पैराडाइज का मतलब क्या होता है, एक ऐसा स्थान, मैं हिंदी में आपको समझाने का प्रयास करता हूँ, एक ऐसा स्थान जहाँ पे हर चीज़ बैलेंस हो, जहाँ पे हर चीज़ क्या हो, बैलेंस हो। बैलेंस का मतलब होता है सबसे ज़्यादा सुकून हो आपके जहाँ पर मिले। तो बताओ आप लोग कमेंट बॉक्स में कि कोई क्या ऐसी जगह हो सकती है जहाँ पे हमको सबसे ज़्यादा सुकून मिलता हो। हाँ, आप लोगों के दिमाग में अलग अलग ख्याल आ रहे होंगे, फिलहाल <laughs> वापस आ जाइए। पैराडाइज का मतलब क्या होता है, एक ऐसा स्थान जहाँ पर आपको सुकून मिले और हर चीज़ बिल्कुल आपके अकॉर्डिंग हो। तो ऐसा स्थान तो भैया एक ही होता है जिसको बोलते हैं स्वर्ग। ठीक है, तो स्वर्ग पैराडाइज वही है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन सिनोनिम में होगा वो आपका होगा यूटोपिया। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर पर। डिसअपॉइंटमेंट। डिसअपॉइंट का मतलब क्या होता है कि किसी चीज़ से आप डिसएग्री हैं या उदास हैं। ठीक है, किसी चीज़ से आप क्या हैं, डिसएग्री हैं, यानी कि ऐसी स्थिति आपके सामने बन गई है जहाँ पे आप सेटिस्फाइड नहीं हो रहे किसी चीज़ से और उसको लेकर के उदास बैठे हुए हैं। अब इसका एंटोनिम पूछा, मतलब एक ऐसा शब्द जो कि हमें बिल्कुल बैलेंस कंडीशन में रख सके, तो क्या डिसएमी होगा, ये तो ऑलरेडी निगेटिव है। चार्ज ने मतलब नहीं, डिस्पेंडेंसी ये ऑलरेडी निगेटिव है। तो कंटेंटमेंट, ये आपका कहते हैं कंटेंटमेंट जोन। ठीक है, एक जहाँ पर आप सहजता से रह सकें।
यहाँ पे आपको कोई चिंता ना हो, तो ऐसा स्थान कंटेनमेंट जोन कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा डिसअपॉइंटमेंट के एंटोनिम के लिए, यही बेटर है according to these options. Okay, next we are moving to the next question number five. Question number five that deliberately destroyed something for military advantage. यहाँ पे आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन बताना है कि deliberately destroy something for military advantage, मतलब कि सैनिक के फायदों के लिए किसी चीज़ को पूरे तरीके से समाप्त कर देना, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं सैबोटेज। यानी कि मिलिट्री के फायदे के लिए आप किसी चीज़ को अगर नष्ट कर रहे हैं उसको सैबोटेज कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है? The the foul smell coming by the nearby garbage bin was really unbearable. आपको बताना कि सेंटेंस के किस पार्ट में एरर है। ठीक है, अब यहाँ लिखा है जो जो बदबू आ रही है किससे, पास के कूड़े से, ये बहुत ही अनबियरेबल है, मतलब इसको और अधिक सहा नहीं जा सकता। तो यहाँ पे कमिंग बाय नहीं होगा, यहाँ पे होगा कमिंग फ्रॉम, क्योंकि कूड़े से आ रही है ना स्मेल, तो कमिंग बाय आपका गलत है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है? Identify the segment in the sentence which contains a grammatical error. इसमें भी आपको बताना है सेंटेंस के किस पार्ट में एरर है। We require the efficient electrician for changing the wiring of our house. अपने घर की जो वायरिंग है उसको चेंज कराने के लिए हमको एक अच्छा इलेक्ट्रिशियन चाहिए, तो एक अच्छा इलेक्ट्रिशियन चाहिए, तो द एफिशिएंट नहीं होगा क्योंकि एफिशिएंट अपने आप में सुपरलेटिव है, जो एफिशिएंट है अपने आप में सुपरलेटिव है। यहाँ पे इसके आगे द आ का प्रयोग ना करके आप सिंपल जो इंडेफिनिट आर्टिकल होते हैं ए या एन का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन स्टार्टिंग एफिशिएंट की वॉवल से हो रही है तो ए का प्रयोग ना करके एन का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पे जो लिखा हुआ है द एफिशिएंट इलेक्ट्रिशियन, ये गलत है, यहाँ पे होना चाहिए था एन एफिशिएंट इलेक्ट्रिशियन। मतलब मुझे घर की जो वायरिंग करानी है उसके लिए मुझे एक एफिशिएंट मतलब कि अच्छा कुशल हमको इलेक्ट्रिशियन चाहिए। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ क्या है? यहाँ पे आपको करेक्ट फिल करना है। We should use a appropriate funnel. हमको एक सही फनल का इस्तेमाल करना। फनल को एक्चुअली हम बोलते हैं कीप, जैसे हम लोग घर में नहीं होता डब्बा दूध वगैरह का, या बोल सकते हैं मिट्टी का तेल वगैरह डालते हैं, कीप टाइप की होती है जिसमें हम क्या करते हैं डीजल वगैरह मिट्टी का तेल डाल के किसी चीज़ में फिल करते हैं। फिल करने को पॉर बोलते हैं, पी ओ यू आर. ठीक है, तो we should use an appropriate funnel to dash and any liquid in a bottle with a small neck and mouth to avoid spillage. मतलब कि वो चीज़ नीचे ना गिर पाए, इस कारण से हम इसका प्रयोग करते हैं। तो वही आपकी कीप होती है, फनल होती है। ठीक है, इसको किसके लिए इस्तेमाल किया जाता है? मतलब कि उड़ेलने के लिए किसी सामान को, किसी लिक्विड चीज़ को, तो पॉर वर्ड का प्रयोग करेंगे तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन आपके सामने है। Please excuse me to be so late, कृपया करके मुझे माफ़ कर दो मेरी देरी के लिए। तो टू बी सो लेट का प्रयोग ना करके फॉर बीइंग सो लेट ये होना चाहिए था, तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, ये आपको बिल्कुल ध्यान रखना है। तो क्या होगा, फॉर बीइंग सो लेट हो जाएगा। पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन पर। यहाँ पे आपको मैड वर्ड है। मैड का मतलब क्या होता है? पागलपन, यानी कि जिसने अपनी मानसिक स्थिति को पूरी तरीके से खो दिया हो, उसका एंटोनिम पूछा है, मतलब जो बिल्कुल आपका स्टेबल हो, स्टेबल को बोलते हैं सेन। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो, क्योंकि इंसेन मतलब कि ये ऑलरेडी पागलपन के सेंस में, अनस्टेबल ये तो होगा नहीं, डिस्टर्ब ये तो ऑलरेडी पागल है। तो सेन का मतलब क्या होगा कि जो मतलब मेंटली रूप से स्टेबल है उसको बोलते हैं सेन। तो यानी मैड का जो एंटोनिम होगा वो हो जाएगा सेन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। ठीक है दोस्तों, तो ये क्वेश्चन नंबर टेन था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन पर।
यहाँ पे आपको बताना है occupation means the work और job people to do earning money. Occupation यानी व्यवसाय क्या होता है? व्यवसाय वो चीज़ होती है जिससे हम पैसे कमाते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे बताना सेंटेंस के किस पार्ट में रह रहा है। ऑक्यूपेशन मीन्स द वर्क और job people to do earning money, people to do earning money, इन्होंने पैसे कमाने रहे हैं, इसका सेंस नहीं होगा। तो टू आपको पता होगा कि एक होता है जीरंड और एक होता है इन्फिनेटिव, ठीक है। इन्फिनेटिव और जीरंड में क्या डिफरेंस होता है? इन जीरंड में क्या होता है, वर्ब के साथ आईएनजी का प्रयोग किया जाता है, और इन्फिनेटिव में क्या होता है, वर्ब के पहले टू का प्रयोग किया जाता है। अब यहाँ पे टू भी लगा है, आईएनजी लगा है, लेकिन जीरंड और इन्फिनेटिव एक साथ नहीं आ सकते हैं, तो यहाँ पे टू अर्निंग नहीं होगा, या तो आप टू अर्न कर लो या अर्निंग अकेला कर लो, ठीक है। तो इसी वाले पार्ट में रह रहे हैं, ऑप्शन नंबर वन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर। फिट एज अ फिडल, ये आपके सामने ईडियम, इसका मतलब आपको बताना है। फिट एज अ फिडल मतलब जो चारों ओर से हष्ट पुष्ट हो, इसको बोलते हैं हेल्दी, हेल्दी एंड स्ट्रॉन्ग। जो व्यक्ति चारों ओर से हष्ट पुष्ट हो, fit as a fiddle, healthy and strong, option number D correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपके सामने है। When the sun began to set, जब सर सूर्य डूबने ही वाला था, the boys reluctantly deciding to going home, बच्चों ने डिसाइड किया घर जाने के लिए, ठीक है। तो बच्चों ने डिसाइड किया घर जाने के लिए, तो डिसाइडिंग नहीं होगा, डिसाइडेड, बच्चे डिसाइडेड और लोगों बच्चों ने क्या डिसाइड किया घर जाने के लिए, तो डिसाइडेड टू गो होम, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, वंस कप ऑफ टी, यानी कि किसी की, किसी वंस कप ऑफ टी, किसी की चाय का प्याला होना या बोल सकते हैं। तो यहाँ पे इसका इडियम का करेक्ट मतलब होता है कि जो व्यक्ति को पसंद है आप वैसा ही काम कर रहे हैं। तो what cup of one's cup of tea का मतलब होता है what one likes and can do well, जो व्यक्ति चाहता है वही काम करे, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। Next we are moving to the next question number fifteen. यहाँ पे आपको इस फ्रेज का मीनिंग बताना है, a girl with brown hair, एक ऐसी लड़की जिसके जो हेयर होते हैं ब्राउन होते हैं, इसको ये एक्चुअली में रसिया वगैरह में इस प्रकार की जो गर्ल्स होती हैं वो डिजाइन मतलब पाई जाती हैं, ठीक है। तो a girl with brown hair it is called brunette, उसको क्या बोलते हैं, ब्रूनिटी बोलते हैं, भूरे बालों वाली महिला। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है, a cup of hot coffee is what I desire after this a long day. A cup of hot coffee, मुझे एक गर्म कॉफ़ी का प्याला चाहिए, इज़ what I desire, जो मैं चाहता हूँ, आफ्टर अ लॉन्ग डे, एक पूरे दिन के बाद। तो आफ्टर अ लॉन्ग डे होगा, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ओके, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन पर। वैलेट, वैलेट का आपको सिनोनिम बताना है। वैलेट का मतलब होता है जैसे आप कभी गाड़ी बार बार पार्क करने जाते हैं कि नहीं जाते हैं, ये वो खेलने वाला पार्क नहीं है, जो कार पार्किंग होती है, बाइक पार्किंग होती है, तो वहाँ पे जो वॉचमैन होता है, ठीक है, जो टिकट वगैरह काट करके आपकी पार्किंग करवाता है, उसको वैलेट बोलते हैं। तो एक प्रकार का ये सर्वेंट ही हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। तो इसका जो सिनोनिम आएगा वो सर्वेंट के सेंस में ज़्यादा अच्छा होगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एटीन आपके सामने है, choose the correctly spelled word. Agreement होता नहीं है, आर्गूमेंट और आर्ग्यूमेंट डबल एम ये भी गलत है, आर्गूमेंट डबल टी ये भी गलत है, ऑप्शन नंबर सेकंड करेक्ट हो जाएगा, A R A R G U M E N T. ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर। आपको करेक्टली स्पेल्ड इसमें बताना है, पैरामियम, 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 प्रीमियम होता है ना, P R E M I U M, option number D correct है। सिंपल सिंपल मीनिंग्स आई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, इसमें आपको बताना है incapable of producing any result, जो व्यक्ति कोई भी रिजल्ट मतलब प्रोड्यूस नहीं कर पा रहा है उसको क्या बोलेंगे, उसको बोलते हैं फ्यूटाइल, मतलब मेहनत करने के बाद भी रिजल्ट नहीं आ रहा, futile, option number C correct हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 से लेकर 25 तक आपके सामने क्लोज टेस्ट है, आपको करेक्ट फिल करना है, ठीक है। तो in 1938 the famous actor Orson Welles, ठीक है, टेरिफाइड न्यूयॉर्क, टेरिफाइड मतलब डरे हुए आए थे न्यूयॉर्क में, ठीक है। तो हिज रेडियो प्ले, मतलब उनका जो रेडियो प्ले था, तो option number second C correct हो जाएगा। His radio play about an invasion of the city by Martians, कहाँ चला गया क्वेश्चन, हाँ ठीक है, by Martians sounded totally real, it sounded so real that many people, ये इतना रियल था कि लोगों को बिल्कुल विश्वास हो गया, that many people believed that it was an actual news report. Okay, thousands of people, मतलब जो हजारों लोग थे, थाउजेंड्स ऑफ पीपल क्या हो गए, thousands of people shouted and there was chaos and order, मतलब चिल्लाने लगे, पैनिक हो गए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी का इस्तेमाल करेक्ट किया जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी, पैनिक हो गए लोग, उनको डर लगना कि एक्चुअल रियल रिपोर्ट है एकदम कि अटैक होने वाला है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 पर। Today however we know that there are not any little green man, ठीक है, on the on the planet nearest earth के आसपास कोई ऐसा प्लानेट नहीं है जहाँ इस प्रकार कोई व्यक्ति पाया गया हो, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन नंबर 25 आपके सामने क्या है, there was going to be a Martian invasion, only this time it was going to be in the different direction या अपोजिट, ये अपोजिट डायरेक्शन में चला गया, ठीक है। There was going to be Martian invasion, Martian invasion phrase का मतलब होता है अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है। तो यहाँ पे अपोजिट का इस्तेमाल करेंगे, ऑप्शन नंबर क्या करेक्ट हो जाएगा, सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये हमने 25 इंग्लिश के क्वेश्चन देखे, जहाँ पर ये हमारा पाँचवें नंबर का मॉडल पेपर था। आई होप इसी प्रकार के जो क्वेश्चन आ रहे हैं, लोग मुझे जो भेज रहे हैं, और साथ साथ जो एक्सपेक्टेड क्वेश्चन बन सकते हैं उनसे लेकर के आपके सामने ये सारी चीज़ें हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिए, टेक केयर, बाय बाय। आप हमारे चैनल पे आए हैं तो स्वागत है, सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है, थैंक यू।